Hello students, welcome you all to Physics Linx channel. तो आज हम लोग units and measurement chapter जो है उसका DPP नंबर वन सॉल्व करने जा रहे हैं, जो कि बेस्ड है ये DPP लेक्चर वन, लेक्चर टू और लेक्चर थ्री पर। ये तीनों लेक्चर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में लगा हुआ है, तो वहाँ से आप डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट से। और बच्चों DPP आप नीचे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं इसका पीडीएफ। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन से। और देखिए एक चीज़ है ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है लेक्चर्स एक्सेस करने में जो है समय आपको लगता हो या DPP का जो सॉल्यूशन है इसमें, तो आप डायरेक्ट द बेस्ट चीज़ है बिना समय गवाए हुए, जैसे लेक्चर अगर सर्च करना हो तो आप डायरेक्ट यूट्यूब में लिखिए units and measurement class 11 physics physics links, तुरंत वो लेक्चर आ जाएगा, जो भी पूरा प्लेलिस्ट। लेक्चर वन सर्च करना हो तो units and measurement lecture one physics links लिख दिया करो, बस लास्ट में Physics Linx लिखो बच्चों, लेक्चर आपको मिल जाएगा। DPP वन है सॉल्यूशन, मान लीजिए DPP फाइव कर रहे हैं, उसका सॉल्यूशन एक्सेस करना हो, कहीं कोई सर्च कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप लिखो यूट्यूब, यूट्यूब जिंदाबाद है बच्चों, आप लिखो उसमें units and measurement DPP five class eleven physics links, बस वो वीडियो आया, आपने देख लिया, आपका हो गया, नोट सिस्टमेटिक मेंटेन हो रहा है। तो कुछ भी कोई भी चैप्टर भी सर्च करना हो लास्ट में Physics Linx लिख दिया, बस हो गया खत्म। देखते हैं, taking into account of the significant figures what is the value of क्या है 9.99 मीटर माइनस है, यानी कि सब्ट्रैक्ट करना है मेरे को 0.0099 मीटर सब्ट्रैक्ट। देखिए जब भी सिग्निफिकेंट फिगर से रिलेटेड आता है तो हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं कि पूरा डिटेल्ड मल्टीप्लिकेशन या डिटेल एडिशन सब्ट्रैक्शन डिवीजन करना होता है, इसमें कोई उपाय नहीं है। लेकिन कुछ ऐसा सवाल है जिसमें करेंगे, अभी देखेंगे, कुछ गुना करने की जरूरत ही नहीं है, तीन से चार सेकंड में धड़ाक से आंसर मार दूं तो समय बचेगा उसमें। इसमें तो डिटेल करना होता है। क्या आएगा, दस में से नौ गया एक, नौ में से नौ गया जीरो, यहाँ पर बच जाएगा बच्चों आठ नौ, ये कितना हो जाएगा नौ। ये आंसर हो गया। हम कर क्या रहे हैं, एडिशन या सब्ट्रैक्शन, तो लीस्ट डेसिमल प्लेसेस चेक करते हैं। यहाँ कितना है दो, यहाँ पर है चार, तो मेरा आंसर में कितना दो डेसिमल प्लेसेस ही रहना चाहिए। ये उड़ेगा तो उड़ाओ, कौआ उड़ खटिया उड़ वाला सिस्टम है, तो उड़ाओ तो कैसे, रूल वन से पाँच से कम है कि पाँच से ज़्यादा, पाँच से कम तो चुपचाप रहने देंगे, हेंस आंसर जो हो जाएगा मेरा यही हो जाएगा। पाँच से अगर ग्रेटर रहता तो फिर हम इसको बढ़ाते हैं, तो ये हो जाएगा क्या मीटर, ऐसा है ना, यूनिट भी चेक करते जाना। तो 9.98 मीटर, ये इधर जो लिखा हुआ है वो फाइनल आंसर है जो DPP में आप लोग को प्रोवाइड करवाएं। क्वेश्चन नंबर वन हो गया। क्वेश्चन नंबर टू के पास the respective number of significant figures बताइए कि क्या है इस नंबर्स में, इस नंबर और इस नंबर में। तो 23.023 एक है, फिर 0.0003 है, उसके बाद 2.1 point one into ten to the power minus three है। कितना होगा इसमें, तो डेसिमल है तो भाई सारे जीरोस जो है वो काउंटिंग होगा, तो तीन दो पाँच, पांच सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गया। उसके बाद डेसिमल के बाद वाला जो जीरो होता है और नॉन जीरो डिजिट के पहले ये सब काउंटिंग नहीं होता है, तो सिर्फ हो जाएगा कितना, एक। सही आ रहा है आप लोग का, वन सिग्निफिकेंट फिगर। फिर टेन टू द पावर वाला जो है ऑर्डर्स काउंटिंग नहीं होता है, ऑर्डर और ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड जो बताए थे, तो यही नंबर से यानी कि टू सिग्निफिकेंट फिगर, तो हो जाएगा फाइव वन टू। चेक करते हैं फाइव वन टू, तो क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा हो गया। Question number three, a body of mass three point five one three K G जो है पहले लिखते चलते हैं, कितना है five point, sorry three point five one three K G is moving along the x axis with a speed of five, speed v से डिनोट करते कोई symbol, let it be five point zero zero metre per second. The magnitude of its momentum, अब देखिए मोमेंटम अभी तो आप लोग को नहीं पता होगा, तो मोमेंटम बराबर होता क्या है, मास इंटू वेलोसिटी, आगे पढ़ाएंगे। तो momentum equal to mass into velocity, हमको बोला सिर्फ मैग्नीट्यूड, तो m इंटू we formula से भी मतलब है, ये पता चलना चाहिए कि गुना कर रहे हैं कि डिवाइड या एडिशन या सब्ट्रैक्शन। तो ठीक है, मास इंटू वेलोसिटी है, मैग्नीट्यूड है तो हम उसको स्पीड बोल देंगे। नहीं समझ में आया ये बात, कोई बात नहीं, आगे हम पढ़ेंगे, स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज बताएंगे ना, तब वहां पर बताएंगे। तो मोमेंटम जो होता है, जिसको कि हम लोग पी से डिनोट करते हैं, पी बराबर हो जाएगा मास इंटू वेलोसिटी, यानी दोनों को गुना करना है, तो गुना कर देते हैं three point five one three into five point zero zero. यहाँ पर सब चीज़ सटीक गुना करना है, देखते हैं इधर रख करके देखिए जरा, three point five one three five point zero zero करिए आराम से। तो पहले पाँच से गुना करते हैं, पाँच तिया पंद्रह, पाँच हाथ बाकी एक, छः पचे पचे पच्चीस, दो पाँच तिया पंद्रह, सोलह सत्रह, और ये दो जीरो जो है उसको भी यहाँ लगा दीजिए आराम से। तो तीन दो पाँच यानी कि तीन दो पाँच डेसिमल प्लेसेस मेरा यहाँ आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव सिक्स, कितना आंसर आ रहा है seventeen point five six five six five double zero, है ना, ठीक है। अब इतना आया, हमारे आंसर में क्या होना चाहिए, तो हम कर रहे हैं मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई का मतलब होता है लिस्ट सिग्निफिकेंट फिगर। इसके पास चार है, इसके पास तीन है, तो मेरे आंसर में तीन होना चाहिए, तो एक दो तीन, बस इतना ही होना चाहिए, बाकी उड़ेगा। उड़ने वाला फाइव से कम या फाइव से ज़्यादा, फाइव से ज़्यादा है उड़ाओ, तो उड़ाते वक्त बगल वाले को एक बढ़ा देंगे, हेंस ऐसे आंसर आ जाएगा, ठीक है, यही आंसर हो जाएगा, एक बढ़ा दिए। अच्छा, मास है केजी और वेलोसिटी जो है वो है मीटर पर सेकंड, तो यूनिट भी ये हो जाएगा, यानी कि seventeen point six kilogram metre per second. तो मेरा ये आंसर आ गया। सही चल रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री तक चलता है। Question number four, area of a square is five point two nine centimetre square. एक स्क्वायर मेरे पास है, एक स्क्वायर है, इसका एरिया दिया होता है, हमको पता है कि एरिया ऑफ स्क्वायर साइड दोनों का क्या होता है सेम, तो area of a square direct दे के रखा है 5.29 सेंटीमीटर का whole square. The area of seven such squares taking into account the significant figures. ये जो वर्ड लिखता है ना taking into account the significant figure, इससे कंफ्यूज मत हो जाइए कि हमको सिग्निफिकेंट फिगर चेक करना है, नहीं, हमको ये बताता है कि ये टॉपिक सिग्निफिकेंट फिगर्स का है। तो आप देखिए कि आप एडिशन सब्ट्रैक्शन कर रहे हो कि मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, और शुरू में आप कर क्या रहे हो, पहले वो बेस जो है उसका क्या है, अगर एडिशन सब्ट्रैक्शन तो डेसिमल चेक करेंगे और गुना भाग है तो सिग्निफिकेंट फिगर्स में। तो एरिया है, हमको बोला कि सात ऐसा स्क्वायर आएगा तो क्या करते हैं भाई, तो लगता है अच्छा, अच्छा एक स्क्वायर का एरिया है इतना तो सात का करेंगे तो सेवन इंटू, देखिए क्या गलती कहाँ करते हैं ना स्टूडेंट लोग, वो देखिएगा जरा। एक का है इतना तो टोटल जो एरिया हो जाएगा क्या करेंगे सेवन इंटू कर देंगे, बिल्कुल। अब हमको पता चल गया कि अच्छा ये दोनों को हम कर क्या रहे हैं, गुना कर रहे हैं, तो गुना करते इसके पास तीन सिग्निफिकेंट फिगर, इसके पास एक, यानी कि आंसर में कितना आना चाहिए एक, और हो गया गलत। ऑप्शन में रहता है एक सिग्निफिकेंट फिगर वाला भी रहेगा और तीन वाला भी रहेगा। दस लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, कुछ तो कोई एक में भी मारेंगे, कोई तीन में भी मारेंगे, है ना। तो जड़ ठीक करके जाइए कॉन्सेप्ट। एक्चुअली में ये गुना है नहीं, बैकग्राउंड में देखोगे तो हो क्या रहा है, एक स्क्वायर का एरिया है इतना, दो स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा, एक कलम का दाम पांच रुपया तो दो का तो पांच प्लस पांच, तीन का तो पांच प्लस पांच प्लस पांच, तो जाकर के पंद्रह हो जाता है। तो एक्चुअली एडिशन हो रहा है, लेकिन पांच प्लस पांच प्लस पांच तीन बार करना हो तो उससे अच्छा है कि हम ना फास्ट करने के लिए इंटू थ्री कर देते हैं, डायरेक्ट आंसर आ जाता है। अब इसको हम सात बार थोड़ी लिखेंगे फाइव पॉइंट टू नाइन ऐसे इंटू सेवन करके गुना कर लेंगे। तो बैकग्राउंड चेक करो कि एक्चुअली कॉन्सेप्ट जो फिजिक्स का है ना वो एक्चुअली हो क्या रहा है, एडिशन सब्ट्रैक्शन हो रहा है यहाँ पर। ए टोटल क्या करेंगे, A plus A plus dot dot dot, कितना टाइम्स चलेगा ये, सेवन टाइम, क्योंकि सेवन सच स्क्वायर्स का हमसे पूछ रहा है। तो तब जाकर के हो रहा है एडिशन, अब लिख देंगे सेवन टाइम्स ए होगा, seven into five point two nine centimetre का होल स्क्वायर। क्या हो रहा है यहां पर, addition is taking place, addition. तो जैसे ही एडिशन होगा हम लोग डेसिमल प्लेसेस को चेक करेंगे, ना कि सिग्निफिकेंट फिगर्स को। गुना करें, नौ सती तिरसठ के तीन हम के छः, सात दूनी चौदह छब्बीस के जीरो हम के दो, सात पचे पैंतीस छत्तीस सैंतीस, दो डेसिमल प्लेसेस के बाद यहाँ आएगा तो ये हो गया मेरा कितना सेंटीमीटर का whole square, A total, total area. क्या ये सही है या फिर कुछ और? तो दो डेसिमल प्लेसेस है, एडिशन कर रहे हैं तो यही एक ही क्वांटिटी है तो दो ही होना चाहिए, यानी कि पूरा पूरी आंसर लिखाएगा। कुछ बुक्स में ऐसा भी है बच्चों के जो है ना 3.7 को इसको राउंड ऑफ खाली कर दिया, खाली 3 को 4 लगा देंगे, किसी में 37.0 भी दिया हुआ है किसी बुक में बच्चों, गलत है वो सब, है ना। तो इसको आप ध्यान से देखिए, ठीक है। ये आंसर हो गया 37.03। क्वेश्चन 4, लिख लीजिए। क्वेश्चन 5 चलते हैं, क्या है, three measurements are, three measurements are A equal to 25.6 है, बी इक्वल टू है 21.1, सी इक्वल टू है 2 पॉइंट कितना है 43। हमसे पूछा जा रहा है कि A minus B minus C क्या होगा, यानी कि 25.6 माइनस 21.1 माइनस 2.43। ठीक है, बताओ कि क्या होगा। तो हम आराम से सब्ट्रैक्ट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 25.6 माइनस कर लेंगे 21.1, कितना आ रहा है भाई, 6 में से एक गया 5, 5 में से एक गया 4, तो ये 0 ही तो हो गया ऐसा। उसमें से 2.43 माइनस कर लो, 2.43 माइनस कर लो इसमें से, ठीक है, ये तो कितना आ रहा है देखिए, यहाँ 0 लगाते हैं, 10 में से 3 गया 7, 4 में से 4 गया 0 और ये हो गया 2, तो 2.07 ये मेरा फाइनल आंसर है जो एग्जैक्ट सब्ट्रैक्शन करके मैंने लाया है 2.07। लेकिन क्या ये सही है कि गलत, चेक करते हैं। एडिशन सब्ट्रैक्शन में लीस्ट डेसिमल प्लेस, इसके पास एक डेसिमल प्लेस, इसके पास एक डेसिमल प्लेस, इसके पास दो, मिनिमम 1, यानी कि डेसिमल प्लेस बस यहीं तक रहना चाहिए। ये कौवा उड़ उड़ <laughs> तो उड़ेगा 5 से ज़्यादा है, तो हम बगल में एक डिजिट बढ़ा देंगे। कौन सा चीज़ से हो रहा है, रूल नंबर 1 से, राउंडिंग ऑफ का। हेंस फाइनल आंसर इसका था 2.1। तो क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। कितने स्टूडेंट का 5 में 5 आया है कमेंट सेक्शन में बता-, बताइए जरा। और जो 5 में 5 लाए हैं अभी तक सही है वो सब मेरे को एक एक रुपया का टॉफी भेज दीजिएगा, ठीक है। <laughs> बोलिएगा सर आया मेरा तो आपको देना चाहिए, नहीं नहीं, नहीं यहाँ रिवर्स है, आ-, आप एक एक रुपये का टॉफी दीजिए, ठीक। रिजल्ट जब आ जाएगा पूरा बढ़िया, 11th में अभी हम पढ़ाई कर रहे हैं, जो बच्चे अगर JEE NEET का कंपटीशन का प्रिपरेशन करें या ड्रॉपर हैं, अगर क्वालिफाई कर लेते हैं बढ़िया से, तब फिर मेरे तरफ से बनता है ना। लेकिन बीच बीच में आप लोग <laughs> हाँ, क्या है, the length of a rectangular sheet, एक रेक्टेंगुलर शीट है तो कुछ लेंथ है कुछ ब्रेड्थ होगा। लेंथ कितना दे के रखा है 1.5 सेंटीमीटर एंड ब्रेड्थ कितना दे के रखा है 1.203 centimetre. Find the area of the face of a rectangular sheet. तो एरिया ऑफ द फेस कितना हो जाएगा, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, यानी कि मल्टीप्लिकेशन, यानी कि सिग्निफिकेंट फिगर हम चेक करेंगे, देखते हैं लिख करके। तो एल इंटू बी चाहिए, एल है 1.5 इंटू 1.203 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर हो जाएगा। सटीक यानी कि गुना करना है, 1.203 और 1.5 गुना कर दीजिए बढ़िया से, तो 15 ही है, टेबल पढ़ते हैं, पंद्रह तीन पैंतालीस के पाँच, हन बकी चार, तो ये 4 हो गया, पंद्रह दूना तीस के जीरो, हन बकी तीन, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, यहाँ खत्म, तीन एक चार, यानी एक दो तीन चार, वन पॉइंट एट समथिंग कुछ आएगा बच्चों। कितना आ रहा है 1.8045, ठीक है। तो जो आ रहा है सो आ रहा है, इसको तो गुना कर लीजिए जो भी है, 8045 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर। सवाल है ये आंसर होगा कि नहीं। देखिए गुना करने में बच्चों आराम से गुना करिए बढ़िया से, हर डिजिट एक कर करके, नहीं डायरेक्ट होता है तो 5 का पहले करिए फिर 1 से करिए, जोड़ लीजिए।
तो 1.8045 हो गया। क्या है हमको यहाँ पर सिग्निफिकेंट फिगर चेक करना होगा, यहाँ 2 है और यहाँ कितना है 4, तो आंसर में कितना आना चाहिए 2, यानी यहीं तक मेरा आंसर आना चाहिए। उड़ेगा कौन, 0, लेस देन 5 है, उड़ ही जाएगा, फाइनल आंसर रह ही जाएगा मेरे पास कितना 1.8 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर। कैसे आया है ये, रूल नंबर 1 के राउंडिंग ऑफ से, तो 1.8 सेंटीमीटर देख लीजिए, आंसर भी चेक कर लीजिए, ये हो गया। तो क्वेश्चन 6 खत्म। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 7 के पास। क्या है, each side of a cube. अब मेरे पास क्यूब है बना हुआ, एक स्क्वायर नहीं है, क्यूब है, और क्यूब हमको पता है कि क्या होता है। टोटल क्यूब जो है, जैसे ये रूम मान लीजिए कि नहीं कोई स्क्वायर है सारा सरफेस, ये दीवार जो ये भी स्क्वायर है, जितना लेंथ ब्रेड्थ है ये भी स्क्वायर, वो भी स्क्वायर, सारे स्क्वायर ही और सारे सेम लेंथ ब्रेड्थ का है, तो ये पूरा रूम मेरा क्या बन जाएगा, एक क्यूब। क्या बन जाएगा बच्चों, क्यूब। ठीक है, तो लेट एक साइड लेंथ है ए, तो लेंथ ब्रेड्थ हाइट सब कुछ हो गया इतना इतना। इसमें एक फेस अगर बोलेंगे तो कितना हो जाएगा, फेस का एरिया क्या हो जाएगा, है स्क्वायर, तो साइड का स्क्वायर हो जाएगा। सवाल देखते हैं क्या कहता है। Each side of a cube is measured to be 5.402 centimeter. Find the total surface area and volume of the cube. भाई टोटल सरफेस एरिया का मतलब क्या होता है, मेरे पास एक सरफेस है, कितना है उसका ए स्क्वायर होगा टोटल यहाँ पर कितना, तो देखिए रूम में आप खड़ा है, आप रूम में ही कैलकुलेट कर लीजिए। फिजिक्स ये मैथ का भी बहुत सारा फॉर्मूला जो प्रूफ करते हैं, रटते हैं, six A square, six A square, four A square, भैया उसका प्रूफ होता है, प्रूफ दिमाग में चलेगा तो सब आसान लगेगा। What is total surface area, A square, A square, A square, A square, तो चार गो तो दीवार हो गया, एक सीलिंग एक फ्लोर, तो टोटल कितना हो गया 6, सब स्क्वायर है, सिक्स ए स्क्वायर, ये तो ऐसे ही दिख रहा है फॉर्मूला। तो total surface area equal to हो रहा है मेरा कितना, six A square, six A square. Actually में है क्या ये देखो जरा, A square plus A square plus A square plus A square plus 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 plus, actually addition है, और तब जाकर करके ये आ रहा है, एक्चुअली एडिशन है। लेकिन एडिशन के भी पहले जो है ना वो है क्या, ए स्क्वायर आप निकालो कैसे, मेरे पास दे के रखा है ए, ये ए स्क्वायर कैसे निकलेगा, ए इंटू ए करने से मल्टीप्लीकेशन, यानी एकदम जड़ में जो रूट है ना वो क्या हो रहा है, क्या क्या हो रहा है, मल्टीप्लीकेशन। तो जैसे ही मल्टीप्लीकेशन आएगा हम लोग सिग्निफिकेंट फिगर्स को चेक करेंगे, जो मेन जड़ के अंदर क्या हो रहा है, यानी हमको मल्टीप्लाई करना है। तो अलग पेज में कर लेते हैं। ए कितना है 5.402, इसी को मल्टीप्लाई करना है ए स्क्वायर निकालने के लिए। वाह कितना बड़ा गुना है, तो करिए जैसे बच्चा हम करते थे, और क्या, दो दूनी चार, जीरो, चार दूनी आठ, पाँच दूनी दस, फिर जीरो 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 जीरो, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, फिर जीरो, चार चौक सोलह, छः बाकी पाँच चौक बीस, एक इक्कीस हो गया, फिर यहाँ से पाँच दूनी दस के जीरो हन बाकी एक, एक, पाँच चौक बीस के जीरो हन बाकी दो, पच्चीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस हो गया है ना। तो ये हो गया चार, जीरो आठ आठ सोलह छः बाकी एक, तो ये एक ही हो गया यहाँ पर, फिर छः दो आठ एक, सात दो नौ, इतना खटा खटा खटा, तीन तीन छः, तो तीन तीन छः, यानी कि ये आ रहा है ट्वेंटी नाइन कितना आ रहा है बच्चों, 29.181604। ठीक है, ए, ए स्क्वायर निकल गया, इंटू सिक्स करना है मेरे को, तब आ जाएगा टोटल सरफेस एरिया। तो फिर इसको मल्टीप्लाई करते हैं किसके साथ, छः के साथ। छः चौक चौबीस के चार हम के दो, तो ये दो हो गया। छः चौक छत्तीस के छः हम के तीन, छः तीन नौ हो गया। आठ छः अड़तालीस के आठ हम के चार, छः चार दस के जीरो हम बाकी एक, छः नौ चौवन पचपन के पाँच हम के पाँच, छः दूनी छः दूनी बारह, पाँच कितना हो गया सत्रह। खट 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 कितना है भाई, तीन तीन छः, तो तीन तीन छः यानी कि यहाँ कुछ है मेरे पास, ऐसा आंसर आ रहा है। कितना आ रहा है, one seventy five point zero eight nine, one seventy five point zero eight nine, zero eight nine six two four, six two four. ये सेंटीमीटर है बच्चों, तो एरिया है तो क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर का होल स्क्वायर। सवाल है कि आंसर, तो बैकग्राउंड में सबसे पहले क्या था, ए इंटू ए मल्टीप्लिकेशन, यानी कि सिग्निफिकेंट फिगर। क्या है मेरे पास, चार सिग्निफिकेंट फिगर, तो आंसर में कितना होना चाहिए, तीन एक चार, यहीं तक हमको राउंड ऑफ करना है। ये बगल उड़ेगा, कौवा उड़ वाला सिस्टम है, उड़ेगा पाँच से ज़्यादा है तो बढ़ा देंगे, मेरे पास आंसर कितना आ जाएगा, वन, इतना है ना, जीरो को एक बढ़ा दिए, सेंटीमीटर का whole square. Four significant figure जो है आंसर होना चाहिए। देखते हैं चेक करके, टोटल सरफेस एरिया 175.1 यानी कि सही है। अब क्या बोला है, वॉल्यूम ऑफ द क्यूब निकालो। भाई पूरा वॉल्यूम ऑफ क्यूब, क्यूब क्या होता है, length into breadth into height. Length breadth height तीनों जब सेम है तो A into A into A, A cube, यानी कि वॉल्यूम ऑफ क्यूब जो है वो हो जाएगा क्या चाहिए, ए का होल क्यूब, यानी कि 5.402 का होल क्यूब। गुना करिए तो दो बार तो ऑलरेडी हम गुना करके लाए थे कुछ, उसको एक बार और गुना करना होगा। मम्मी <laughs> इतना बड़ा गुना है ये वाला, तो हमने दो बार ये करके लाया था, इसको एक बार और गुना करेंगे। आ जाओ भाई लाइन में, आ जाओ आ जाओ। क्या है, तो दो बार जो आया ना मैं उसको लिखता हूँ जरा, 29.181604, इसको गुना करना है किसके साथ, 5.402 के साथ। तो करते हैं, तो ये दो, दो से सबसे पहले तो चार दूनी आठ, जीरो, छः दूनी बारह का दो, हाथ बाकी एक, दो एक, कितना हो जाएगा दो एक तीन, आठ दूनी सोलह, छः हाथ बाकी एक, दो एक तीन, नौ दूनी अठारह का आठ, हाथ बाकी दो दूनी चार एक पाँच। ठीक है, फिर यहाँ से जीरो जीरो है तो जीरो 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 जीरो, सब जीरो हो गया। यहाँ से चलते बच्चों फिर से, ठीक है, कितना चार चौक सोलह के छः, मजबूरी है, ठीक है, चार चौक सोलह छः, हम बाकी एक हो गया, तो एक छः चौक चौबीस के चार, हम के दो, चार दो छः, आठ चौक बत्तीस के दो, हम के तीन, चार तीन सात, नौ चौक छत्तीस के छः, हम के तीन, चार दूनी आठ, नौ दस ग्यारह। ठीक है, फिर यहाँ से पाँच चौक बीस के जीरो, हम के दो, तो दो हो गया, छः पच्चीस तीस के जीरो, हम के तीन, पाँच तीन आठ, आठ पचालीस के जीरो, हम के चार, पाँच चार नौ हो गया, नौ पचास पैंतालीस के पाँच, हम के चार, पाँच दस छः चौदह, खटा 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 खटा, बाबा रे ठीक है, कितना आ रहा है इधर आठ, ये आ रहा है जीरो, छः दो आठ, तीन एक चार, छः चार दस दो बारह के दो हम की एक, छः तीन नौ एक दस के जीरो हम की एक, आठ आठ सोलह सत्रह अठारह उन्नीस के नौ हम की एक, सात पाँच बारह तेरह हम की एक, दस छः सोलह छः हम की एक, पाँच एक छः एक सात, चार एक पाँच। हाँ हाँ इतना बड़ा गुना था। कितना तीन तीन छः तीन नौ, तीन तीन छः तीन नौ, यानी डेसिमल यहाँ लगने वाला है 157 के पास। तो मेरा इतना बड़ा आंसर आया 157.639, 157.639, 0248, 0248, 024808, ऐसा कुछ आया है। करें क्या है तो गुना ही हो रहा है, तो जब मल्टीप्लिकेशन है तो लिस्ट सिग्निफिकेंट फिगर कितना है मेरे पास चार, यानी कि मेरे पास आंसर में बस चार डिजिट रहना चाहिए। बगल में कौवा उड़े, उड़ा उड़ा तो उड़ाएंगे लेस देन फाइव, तो चुपचाप वही आंसर हो जाएगा, कोई बढ़े उड़ेगा नहीं। सेंटीमीटर का होल क्यूब, ये आंसर है 157.6। देखिए 157 पॉइंट कितना बच्चों 6। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन। कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि देखो जब गुना करने आता है ना तो दन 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 पढ़ने तो है टेबल, तो भाई रुके क्यों, दन दना दीजिए, तो मजबूरी है तो पूरा अच्छा से गुना करेंगे इसको। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या है भाई, find the value of the multiplication इतना इंटू इतना करेक्ट टू थ्री सिग्निफिकेंट फिगर, यानी कि गुना भाग करिए। थ्री पॉइंट जो छोटा डिजिट है उसको नीचे लिखिए हमेशा, थोड़ा सा आसानी होता है। फाइव पॉइंट सॉरी क्या है फोर पॉइंट फाइव सेवन सिक्स को गुना करना है थ्री पॉइंट वन टू फोर के साथ, करिए गुना। तो छः चौक चौबीस के चार हम के दो, सात चौक अट्ठाईस उनतीस तीस के जीरो हम के तीन, पाँच चौक बीस तीन तेईस के तीन हम के दो, चार चौक सोलह सत्रह, कितना हो गया पाँच चौक बीस तीन तेईस के तीन दो, चार चौक सोलह सत्रह अट्ठारह, ठीक है। छः दूनी बारह का दो हम की एक, छः दूनी बारह का दो हम की एक, सात दूनी चौदह पंद्रह का पाँच हम की एक, पाँच दस ग्यारह हम की एक, दो चार दूनी आठ एक नौ। उसके बाद छः सात पाँच चार खट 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 खट, उसके बाद छः तिया अट्ठारह के आठ हम की एक सात एक छः छः अठारह का हम की एक, सात इक्कीस बाईस के दो हम के दो, पाँच तिया पंद्रह सोलह सत्रह के सात हम के एक, चार तिया बारह एक तेरह, खट खट खट, ये हो गया चार दो पाँच तीन आठ छः चौदह के चार हम के एक, हम के एक, आठ एक नौ एक दस, दस आठ अठारह उन्नीस बीस पाँच पच्चीस के पाँच हम के दो दस, हम के दो दस दो बारह पाँच सत्रह अठारह उन्नीस के नौ हम के एक, सात चार एक बारह हम के एक। बाप रे बाप, सही है कि नहीं है? छः अठारह हम के एक, पाँच सात एक बाईस के दो हम के दो, पाँच पंद्रह सोलह सत्रह के एक, चार बारह तेरह, ठीक है बच्चों एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ, है कि नहीं। चार दो खट खट छः तीन नौ पाँच चौदह चार हम के एक, तो आठ एक नौ एक दस, सात सत्रह तीन बीस पाँच पच्चीस हम दो ठीक है, तो दो दस दो बारह पाँच सत्रह अठारह उन्नीस के के एक सात चार ग्यारह बारह दो के एक तीन एक चार, ठीक है, है ना, सही है। तो तीन तीन छः, तो यहाँ बच्चों तीन और तीन कितना हो गया छः, यानी कि फोर्टीन पॉइंट मेरा आ रहा है कितना टू नाइन फाइव इतना। मल्टीप्लीकेशन करें तो मेरे पास चाहिए कितना, मात्र चार सिग्निफिकेंट फिगर चाहिए, क्योंकि दोनों में चार है। तो भाई चार का मतलब सिर्फ यहाँ तक, तो जो बगल वाला डिजिट है वो उड़ने वाला है। तो आप चेक करिए कि जो भाई बगल वाला डिजिट उड़ने वाला है वो है फाइव। हाँ, अब रुकना पड़ेगा। तो फाइव के बगल में क्या सिर्फ फाइव है या कुछ जीरो से या कोई और डिजिट है? अगर फाइव के बगल में फॉलोड बाय अदर डिजिट्स तो इंक्रीज बाय वन, तो इंक्रीज बाय वन तो फॉर ट्वेंटी नाइन को बच्चों अगर हम लोग एक बढ़ा देंगे क्या हो जाएगा थर्टी, तो ये हो गया कितना देख लीजिए फोर्टीन पॉइंट कितना आ जाएगा थ्री जीरो। और चार सिग्निफिकेंट, सॉरी हमको राउंड ऑफ करने के लिए देखिए यहाँ पर बोला ऐसे आंसर आता चार, लेकिन सवाल के अंदर बच्चों बोल दिया है कि थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स तक ही राउंड ऑफ ऑफ करो, तो भैया थ्री तक राउंड ऑफ करेंगे यहीं तक, यानी कि ये तीन तक, यानी कि ना सोचने का तरीका खाली बदल देंगे क्योंकि क्वेश्चन है ना, मैं इसको देख रहा था, लेकिन यहाँ पर कितना थ्री सिग्निफिकेंट फिगर, तो भाई जो आंसर आया है ना यहीं तक चेक करिए, तो बगल उड़ाओ तो पाँच से ग्रेटर है तो खटाक से आंसर आ गया मेरे पास कितना fourteen point three, this will be my final answer, है ना, यहाँ पर बोला है तो फोर्टीन पॉइंट कितना आ जाएगा बच्चों थ्री। नहीं बोलता तो फिर वो जो लिखे थे फोर्टीन पॉइंट थ्री जीरो, चार सिग्निफिकेंट फिगर। ऑप्शन में ना कंपटीशन अगर रहेगा ना बच्चों फोर्टीन पॉइंट थ्री भी देगा, फोर्टीन पॉइंट थ्री जीरो भी देगा, ताकि जो है ना चार पाँच लाख इसको मारे या चार पाँच लाख लड़का लोग इसको मारे, <laughs> दोनों कुछ भी गलती हो जाता है, कुछ कुछ सिली मिस्टेक, इसलिए सवाल पर ध्यान देना बड़ी जरूरी है। क्वेश्चन नंबर एट, चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन पे। The mass of a box is two point three K G. एगो कोई बॉक्स है, लेट इस तरह क्या है हमको नहीं पता, क्यूब है कि क्यूब ये सब नहीं पता, लेकिन उसका मास है कितना two point three K G. Two marbles of masses इतना ग्राम एंड इतना ग्राम एडेड टू it, एक इसको भी ऐड कर दिया गया, एक इसको भी ऐड कर दिया गया, तो ये एम वन था, एम टू कितना है देख लीजिए two point one five, two point one five gram. तो बच्चों देखिए ये केजी में है तो इसको भी हम क्या करते हैं केजी में कन्वर्ट करते हैं। एक किलोग्राम में हजार ग्राम, तो भैया एक ग्राम में एक बटे हजार, यानी कि two point one five divided by क्या कर देंगे हजार, तो ये चल गया कि, किलोग्राम में। तो कैसे लिखेंगे देखिए डायरेक्ट है तो पता है कि ना, देखिए ये टू जो है ना यहाँ पर सेट हो जाएगा, यानी कैसे जीरो पॉइंट जीरो जीरो जो तीन जीरोज है ना वहां जाकर के सेट कर दीजिए उसको, ये डायरेक्ट केजी में हो गया। लेकिन अगर ये नहीं समझ में आ रहा हो चिंता करने की कोई बात नहीं, हमको गलती नहीं करना एग्जामिनेशन में, मेरे पास वो है, बहुत छोटा चीज़ है बच्चों, ये सब चीज़ जो ना अक्सर नहीं कोई बोलते हैं, मान करके चलते हैं कि आपको आता होगा, सब कुछ आता है भैया। <laughs> कुछ सवाल पूछो बैठो शांति से, <laughs> अरे भाई नहीं आता तभी तो बच्चे पूछते हैं सवाल, अगर आता तो फिर हम क्यों पढ़ रहे होते ट्यूशन या क्लासेस को, ठीक बड़ा दिक्कत है। मैं कुछ लिखता हूँ तो मेरे को लगता है यार हो सकता है किन्हीं को ना समझ में आए, तो आप बच्चों आराम से ये कर लो। टू पॉइंट वन फाइव है, देखिए ऐसे डिवाइड बाई कितना, हज़ार है ना नीचे, तो ये डेसिमल उड़ेगा तो दो जीरो और आ गया है कि नहीं, ये दोनों उड़ा, तब 215 डिवाइडेड बाई एक दो, और यहाँ कितना है तीन, तो एक दो तीन चार पाँच, ये केजी हो गया। अब आराम से कर लो सेटिंग, ये तीन तीन पे जाके सेट हो जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट दो जीरो तो एक्स्ट्रा हो गया, ये तीन जीरो के जगह पे सेट हो गया ऐसे। अगर दिक्कत लगे ना तो आप ऐसे कर लो, शर्माने की कोई बात ही नहीं है, क्योंकि हमको एग्जाम में झंडा गाड़ के आना है, चाहे हम कैसे भी झंडा गाड़ करके आए। तो ये, तो ये एम टू हो गया। एम थ्री कितना है मेरे पास, ट्वेल्व पॉइंट थ्री नाइन। कभी भी छोटा छोटा सवाल पूछने के लिए शर्माना नहीं चाहिए। ये नहीं कि क्लास में लड़की लोग हैं, अरे यार हम कैसे पूछेंगे, कहीं पूछ दिए तो गजब इज्जत चला जाएगा, बाहर में क्या बोलेगी यार कितना कमजोर लड़का है, अरे गजब हालत है, लड़की है तो क्या हुआ भाई, जिंदगी अपने हाथ में है ना। पैसा जो हमारा पढ़ाई में लग रहा है वो लड़की थोड़ी ना दे रही है, या लड़की लोग सवाल अगर नहीं पूछती है, कोई डाउट छोटा हो जाता है तो बच्चों आप लोग समझो जरा, ऐसा नहीं है कि जो है ना लड़की लोग नहीं पूछते ना कि लड़का लोग क्लास में बैठा हो यार पूछ दिए हंस देगा ये हो जाएगा। भाई चाहे लड़का लोग हो चाहे लड़की लोग हो, इज्जत के कारण कोई चीज़ जो है ना यह पूछ नहीं रहे हैं सवाल, कोई हंस देगा क्या होगा, पूछा करो सवाल टीचर से, छोटा छोटा चीज़ों क्या होगा, हंसेगा तो हंसेगा हंसेगा भाई, घर से पैसा लग रहा है ना, जिंदगी मेरा जा रहा है, पहले हम तेज तो बन जाए। सब लोग ये चीज़ जो है ना एटीट्यूड डेवलप करिए, पूछो एकदम। कितना हो जाएगा तो सेट कर दीजिए जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट कितना आ जाएगा, देखिए zero one two three nine K G. ये तीनों जो है हमने लिख दिया। क्या करें अब, find the total mass of the box to the current, uh, correct number of significant figures. तो ये दोनों जब उसमें और ऐड कर देंगे तो टोटल मास क्या हो जाएगा, तीनों जुट जाएगा, भारी हो जाएगा, यानी एडिशन। तो एडिशन मतलब जोड़िए सबको। कितना कितना है भाई, 2.3, एक है zero point zero zero two one five, एक है zero point zero one two three nine, सारे को जोड़ दीजिए। तो भाई ये भी जो है जीरो जीरो यहाँ लगा देते हैं ताकि आराम से जोड़ पाए। नौ पाँच चौदह चार हम बाकी एक तीन एक चार एक पाँच दो दो चार एक तीन टू, ऐसा कुछ आ रहा है two point three one four five four. तीनों को जोड़ेंगे, जब एडिशन सब्ट्रैक्शन करें तो लीस्ट डेसिमल प्लेस, इसके पास कितना है एक डेसिमल प्लेस, इसके क्योंकि केजी केजी में हमने कन्वर्ट किया है। अच्छा एक और बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये 2.3 है बच्चों केजी, ये वाला क्या है 2.15 ग्राम, और ये क्या है 12.39 ग्राम। याद है एक आपको बताया था सिग्निफिकेंट का रूल में क्या कि भाई जब ग्राम हो एक यूनिट्स हो, आप जब दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करते हो ना, कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स में सिग्निफिकेंट फिगर्स में कोई चेंजिंग नहीं होता है। तो जो सिग्निफिकेंट फिगर्स यहाँ है भैया, सिग्निफिकेंट फिगर्स में तो चेंजिंग नहीं होगा, एकदम बढ़िया से, चाहे आप किसी भी कन्वर्ट करो। डेसिमल प्लेसेस के लिए जो है हम लोग थोड़ा सा होगा कि हाँ इसमें कितना, इसमें कितना। लीस्ट डेसिमल प्लेसेस कितना देखो जरा, यहाँ पर एक, यहाँ दो, यहाँ दो, लीस्ट कितना हो जाएगा एक, यानी कि हमको जो है ना लीस्ट डेसिमल प्लेसेस रहना चाहिए क्योंकि हम एडिशन कर रहे हैं क्वांटिटीज का, एक ही डेसिमल प्लेसेस यानी यहीं तक रहेगा। बगल ला उड़ाओ तो पाँच से कम है, ये उड़ गया, आंसर मेरे पास कितना आ जाएगा टू पॉइंट थ्री के जी हो जाएगा फाइनल आंसर।
तो ये टू पॉइंट कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री के जी है ना, इधर चेक कर लो। छोटा छोटा चीज़ है लेकिन ध्यान में रहना चाहिए। Question number nine, question number ten में चलते हैं। The value of resistance is ten point eight four five ohm, resistance है ten point eight four five ohm and the current is three point two three ampere. पढ़ते जाइए लिखते जाइए डाटा। ऑन मल्टीप्लाइंग, दोनों को गुना करने के बाद we get the potential difference V thirty five point zero two nine three five volt. ठीक है, ऐसा find the value of the potential difference V in terms of significant figures. अच्छा ये तो ऐसे ही हो गया, क्लास टेंथ में पढ़ के आए भाई, V equal to होता है क्या I R, यानी कि ये दोनों को ना मल्टीप्लाई करने से ये आया है, ऐसा लगे जैसे काट उठ दियो। तो मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या होता है, लिस्ट सिग्निफिकेंट फिगर। इसमें कितना सिग्निफिकेंट फिगर है, तीन दो पाँच, इसके पास कितना है तीन, यानी कि मेरे पास आंसर में कितना होना चाहिए, सिर्फ तीन सिग्निफिकेंट फिगर। यानी बगल लगा हुआ उड़ उड़ेगा तो लेस देन फाइव तो गया, answer will be thirty five point zero volt. ये दोनों को लिखने की जरूरत ही नहीं था, डायरेक्ट यही इसी को देख करके मार देते हैं हम लोग, है ना। थर्टी फाइव पॉइंट कितना आ जाएगा, जीरो वोल्ट, सही है। क्वेश्चन नंबर इलेवन चलते हैं, क्या है भाई, हाँ, the name of the nearest star is Proxima Centauri, the distance of this star from earth is four into ten to the power sixteen metre है इस स्टार का, नियरेस्ट जो स्टार है हमारा। The distance of this star जो अभी हम लोग देखें from earth in light year is क्या, भाई ये मीटर में बताया हुआ है, इसी को हमको बताना है लाइट ईयर में क्या होगा, लाइट ईयर में क्या होगा। याद करिए क्या ट्रिक बताए थे, पांच कलम बीस रुपया वाला, कि बारह रुपया में कितना कलम देगा या तीन कलम का दाम कितना होगा। तो जो पूछा जाता है ना धड़ाक से किधर, राइट साइड, बड़ी छोटा चीज था वहां पर, लेकिन अभी देखिए कैसे काम करेगा। The distance of this star from in light year is, यानी कि लाइट ईयर में पूछा जा रहा है, तो भैया लाइट ईयर हम किधर लिखेंगे, राइट साइड। और एक है डिस्टेंस, तो डिस्टेंस लिखेंगे लेफ्ट साइड। पूरा फिजिक्स जो है ना ऐसा ही पढ़ना है, पूरा फिजिक्स। पांच कलम का दाम बीस रुपया, तो एक कलम का दाम क्या, ये पृथ्वी पर सब कोई को समझ में आता है। इसका मतलब है कि फिजिक्स किसी को मुश्किल कभी जिंदगी में लग ही नहीं सकता है। <laughs> ये ब्रह्मा का लकीर है कि फिजिक्स कभी मुश्किल लग ही नहीं सकता है, क्योंकि पांच कलम बीस रुपया सबको को आता है। <laughs> यूनिट्स का पहला ही लेक्चर में सिखाया था, वो जड़ था हमारा, तो बस हो गया। तो हमको एक चीज हमेशा दिमाग में रहता है कि भाई जब भी पूछता है ना कि यानी इतना डिस्टेंस बराबर ना कितना लाइट ईयर होगा, ये सवाल पूछा जा रहा है। एक चीज मेरे बैकग्राउंड में चलना चाहिए, जैसे मैं आपसे पूछूं तीन कलम का दाम क्या, तीन कलम का दाम क्या, यानी कि कॉस्ट टू साइड लिखना तीन कलम इधर। लेकिन एक चीज पता होता है हम लोग को हमेशा, क्या पता होता है भाई, पांच कलम का दाम बीस रुपया होता है, ठीक है। उसके बाद हम करते हैं, तो आपको कुछ कुछ पहले पता होना चाहिए। मेरे को पता है कि वन लाइट ईयर बराबर क्या होता है, याद है ट्रिक बताए थे याद करने का, नाइन पॉइंट फोर सिक्स से चालू होता है कितना है, ten to power fifteen metre. तो हम कह सकते हैं क्या, लाइट ईयर उस साइड लिखा हुआ है, डिस्टेंस इधर लिखा हुआ मीटर में, यानी कि पहले हम लोग को पता है कि इतना डिस्टेंस बराबर वन लाइट ईयर है। तो सबसे पहले कुछ पता तो होना चाहिए कि भाई मेरे को सबसे पहले पता है कि पाँच कलम बीस रुपया, यह देखिए यानी इतना मीटर में इतना लाइट ईयर, तो भैया एक मीटर में कितना लाइट ईयर, वन बटे हो जाएगा nine point four six into ten to the power fifteen. तो कितना मीटर में, इतना मीटर का, इतना मीटर कितना है, four into ten to the power sixteen metre में कितना हो जाएगा, तो वन बटे nine point four six ten to the power fifteen, आइए इंटू हो जाएगा तो into four into ten to the power sixteen. देखिए आप लोग का ना यहाँ पर कुछ सिग्निफिकेंट फिगर का कुछ ऐसा रिलेटेड नहीं है, मैं क्या किया आंसर को थोड़ा सा ये कर दिया हूँ, आपको ऑप्शन दे दिया है। अब जब सटीक गुना करना होगा बड़ा बड़ा सीखें, अब ट्रिक भी सीखते हैं, वो भी पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए। स्कूल में आए तो भी चैंपियन, कंपटीशन में आए तो भी चैंपियन भैया, नेक्स्ट लेवल से कैसे, 1.23, 4.23, 15.64, 23.76। हमको जो ना कुछ गुना नहीं करना है, बस धड़ाक धड़ाक कुछ कुछ मार देना है और आंसर आ जाना चाहिए, ठीक है। कैसे आंसर आएगा, दो सेकंड तीन सेकंड, इससे ज़्यादा समय नहीं लेना है बच्चों। देखिए तो 9.46 आपको पता है कि मेरे को क्या लगता है डेसिमल दिखाई नहीं देता है, तो आप लोग को भी नहीं दिखाई देना चाहिए। 9.46 मतलब कि 9.5 मतलब कि 10, तो हम इसको 10 मान लें। ये क्या है 15, तो एक देख लो 16 है, तो एक चल गया तो एक 10 वहां बचा है। 9.46 को हम ले रहे हैं 10, तो ये 10 ये 10 भी चल गया, बचा क्या 4, कहीं 4 दिखाई दे रहा है क्या, 4 दिख रहा है, hence this is the answer. कभी गुना नहीं करना है कंपटीशन में, ये मैं लेक्चर्स में भी बताता हूँ, DPP में भी सीखिए, क्योंकि भैया तेज बनना होगा, है ना। कब तक हम लोग कमजोर रहेंगे अनिल सर जैसा इलेवेंथ वाला <laughs> कब तक रहेंगे, दुनिया आगे बढ़ा, आगे बढ़ना चाहिए अब। हेंस this will be बच्चों क्या 4, और क्या है उसके बाद देख करके लिख दीजिए जो है लाइट ईयर। बोलोगे सर आप सटीक गुना नहीं किए, बच्चों सटीक गुना भी किए ना बड़का बड़का, तो कर तो सकते ही, डिवाइड तो दे ही सकते हैं कि हाँ भाई क्या है नहीं, लेकिन तरीका वो भी सीखते हैं कि कैसे हम खटाक से आंसर मारते हैं, तो ये आ जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए, है ना, आंसर लिखा 4.23 लाइट ईयर। चलते हैं question number 12, how many parsec are there in one light year. वही 12 रुपया में कितना कलम, तो जो पूछेगा ना right side how many parsec, भाई पार्सेक आप पूछ रहे हो, पार्सेक आप पूछ रहे हो तो पार्सेक तो इधर लिखाएगा, how many parsec are there in one light year, यानी कि लाइट ईयर जो है इस साइड लिखाएगा। तो सबसे पहले लाइट ईयर और पार्सेक में ना कुछ मेरे को आना चाहिए, पहले पता हो कि 5 कलम 20 रुपया होता है, और तब कितना कलम कितना दाम बाद में, ठीक है। एक लाइट ईयर में पूछ रहा कि कितना पार्सेक होगा, तो भाई पहले हमको पता तो हो कि एक लाइट ईयर में होता कितना है, कितना होता है 9.46 into ten to the power fifteen metre में कितना पार्सेक, तो हमको एक पार्सेक वाला भी पता है।
देखिए एक पार्सेक बोले ना, कुछ कुछ पता होना बहुत जरूरी होता है। डिफॉल्ट एक पार्सेक कितना होता है लाइट का स्पीड, याद करिए कैसे बताए थे, ट्रिक भी बता चुके हैं इसको याद करने का। Ten to the power eight, उसको दूना कर दो तो सोलह आ गया। तो चाहे वन लाइट ईयर हो चाहे वन पार्सेक हो, हमको पता है, यानी कि एक लाइट ईयर में इतना मीटर होता है डिस्टेंस। तो दोनों में ना हमको डिस्टेंस के बारे में पता है, तो जहां लाइट ईयर है वहां पर बेहतर है कि हम डिस्टेंस लिख दें। तक क्यों? क्योंकि पार्सेक भी डिस्टेंस से रिलेटेड है और लाइट ईयर भी डिस्टेंस से रिलेटेड है। तो भाई ये लाइट ईयर हटा करके बच्चों और हम लोग क्या लिख लेंगे, डिस्टेंस। उम्मीद है कि समझ में आया कि क्यों हम किए ऐसा डिस्टेंस। और ये क्या चीज में होगा, मीटर में, क्योंकि इसका भी मीटर में इसका भी मीटर में, तो रिलेशन बड़ी आसान हो जाएगा। तो हमको सबसे पहले पता क्या है पार्सेक और डिस्टेंस का, सबसे पहले पता है कि भाई three point zero eight into ten to the power sixteen metre में ना एक पार्सेक होता है। जब तक वो कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा कि भाई लिखेंगे किसको किधर, तो हम इसी में होच-पोच में रह जाएंगे, मेरा चला जाएगा समय। इतना में एक पार्सेक होता है। अब हमसे पूछ रहा है क्या एक लाइट ईयर, तो भैया एक लाइट ईयर जो होता है वो कितना डिस्टेंस होता है, इतना, यानी कहने का मतलब कि उतना मीटर में कितना। तो हम लिख देते हैं वन लाइट ईयर क्या है भाई, nine point four six into ten to the power fifteen metre में होगा क्या। तो सबसे पहले इतना में इतना, तो एक में निकालते हैं, एक में हो जाएगा उतना बटे उतना, तो डायरेक्ट लिखिए हम लोग वन बटे three point zero eight into ten to the power सोलह, और ये उस साइड मल्टीप्लाई हो जाएगा nine point four six into ten to the power fifteen. इतना कोना में लिखा जाता है ना, चलिए कोई दिखाई दे रहा होगा बच्चों को, हाँ ऐसे। फिर करते हैं कुछ को, देखिए वह टेन के पावर फिफ्टीन कॉम्प्लेक्स आ गया, सिग्निफिकेंट फिगर्स का टॉपिक नहीं है, मैंने चार ऑप्शन दे के रखा है, क्या है zero point one, zero point three, zero point nine, one point five, कुछ ऐसा। देखते हैं तीन सेकंड में दो सेकंड में मार सकते हैं क्या, सीखिए सब चीज़, सीखिए धीरे धीरे बच्चों। ये सोलह ये पंद्रह, तो पंद्रह को जीरो चला गया तो एक तो टेन मेरा नीचे बचा है, एक टेन मेरा नीचे बचा है। यहाँ नाइन और यहाँ तीन दिख रहा है, तो तीन का टेबल पढ़ते हैं तो तीन तीन नौ हो जाता है, तो, तो भैया ऐसे ही मार देंगे, थ्री थ्री या नाइन, यानी ऊपर हो गया थ्री, तो तीन बटे दस कितना हो गया जीरो पॉइंट थ्री। तो हम ऑप्शन में चेक करते हैं कोई जीरो पॉइंट थ्री है क्या, दिख रहा है जीरो पॉइंट थ्री, हेंस ये मेरा आंसर हो जाएगा बच्चों जीरो पॉइंट थ्री। कुछ गुना नहीं करना रहता है, हवा में ही कैलकुलेट कर लेंगे। तीन तीन नौ, आइए पंद्रह को चल गया था तीन बटे दस यानी कि जीरो पॉइंट थ्री। जब किसको ऐसे करेंगे नहीं पता अगर होता है बच्चों तो कितना तक नानी याद कैसे आ जाए, एगो तो थ्री जीरो एट भागा नाइन फोर सिक्स, बा मर जाओ उधरे, फिर तीन तिया, फिर ऐसे बोलो, बड़ी दिक्कत होता है उसको। बोर्ड में अगर आएगा तो क्या दिक्कत है, तो आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। बोर्ड मतलब स्कूल वाला एग्जामिनेशन में आए तो, तो सटीक हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, zero point three zero seven one.
मतलब वो भी तरीका सीखो और ये भी तरीका सीखो। क्वेश्चन नंबर हो गया ट्वेल्व, आंसर चेक करें तो ये हो जाएगा zero point three zero seven one. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में चलते हैं। Mass of a proton is ऐसा KG, how many protons would make one gram, यानी कि हाउ मेनी प्रोटॉन्स, यानी कि भाई नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो है ना वो इधर पूछ रहा है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इधर पूछ रहा है, वुड मेक वन ग्राम, यानी कि मास जो है वो मेरा इस साइड है, क्योंकि जो पूछता है वो राइट साइड चला जाता है। तो सबसे पहले हमको कुछ पता होना चाहिए कि कितना मास में कितना प्रोटॉन, क्या ये पता है क्या कितना मास में कितना प्रोटॉन? एक प्रोटॉन में इतना मास होता है, यानी कि पता चल गया कुछ कि one point six seven into ten to power minus twenty seven K G होता है ना, तो उसमें एक प्रोटॉन होता है। कुछ ना कुछ तो पता होना चाहिए हमको। कितना वन ग्राम में पूछा है, तो भैया वन ग्राम कितना केजी होता है, ten to power minus three K G, one बटे थाउजेंड करेंगे तो ऐसा आएगा, है ना, टेन टू पावर थ्री ऊपर चल गया। तो इतना केजी में इतना, तो एक केजी में कितना, वन बटे कर लीजिए, इतना नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हो गया। तो हमको कितना केजी में जरूरत है, एक ग्राम, यानी कि इतना केजी, ताकि याद है कलम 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 तो रुपया रुपया रुपया, तो भैया केजी केजी, तो आपको जो ग्राम बोला उसको भी आपको क्या चीज में लिखना पड़ेगा, केजी में, क्योंकि कलम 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 रुपया रुपया रुपया। जो बच्चे को नहीं लग रहा होगा ना कि आंसर क्या पांच कलम बीस बोले हो, units and dimensions का पहला लेक्चर जिंदगी में जो फिजिक्स चालू होता है उसी में ये चीज़ बताएं, ठीक, तो देख लीजिएगा। इतना में क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लो भैया, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ten to power minus three divided by आ जाएगा ऐसे खटाक से। चार ऑप्शन मेरे पास है, क्या है भाई, one point nine nine, ten to power twenty three, three point nine nine, सारे पावर्स सेम है, one point nine nine, three point nine nine, five point nine nine, seven point nine nine, seven point nine nine मतलब एट, फाइव पॉइंट नाइन नाइन मतलब सिक्स, थ्री पॉइंट नाइन नाइन मतलब फोर, वन पॉइंट नाइन नाइन मतलब टू। देखते हैं, तीन सेकंड बच्चों मेरे पास समय है। तो ये वन पॉइंट सिक्स मतलब वन पॉइंट सिक्स मेरे को ही नजर आएगा, ऊपर क्या है ऐसा कुछ है, ठीक है। देखिए तो जैसे देखने में लग रहा है वन पॉइंट सिक्स टाइप का, और बाकी जो भी है उधर क्या है हंड्रेड ही, मतलब टेन हंड्रेड ऐसा कुछ है, तो भैया ऊपर हंड्रेड कर दो। सोलह का टेबल पढ़ो, सोलह पचासी, सोलह छः छियानवे, सोलह छः छियानवे, यानी कि सिक्स पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, सोलह छः छियानवे। बच्चों देखिए बोलोगे सर ये ऊपर जाएगा ट्वेंटी सेवन में ट्वेंटी फोर होगा, नहीं सब होता, सब हम करते जरूर जब ना ये सब व्यवस्था नहीं होता तो, लेकिन है व्यवस्था हमारे पास। पावर सबका क्या दिया हुआ सेम, तो भाई आप ये सब सोचो मत करो कि पावर ऊपर गया नीचे गया, नहीं, वो आपका समय लेकर के जाएगा, कुछ मत सोचो क्योंकि सब पावर सेम है। तो गया बस वह वन बटे वन पॉइंट सिक्स, तो वन बटे वन पॉइंट सिक्स, तो भाई हमको थोड़ा सा ऊपर ज़्यादा बड़ा हो तो नहीं काट छाट, जैसे वन बटे फाइव करने में मुश्किल होता है ना, लेकिन दस रहता है तो आसान होता है, पाँच दूनी दस, तो ऊपर ज़्यादा कर लीजिए हंड्रेड, सोलह का टेबल बढ़े, सोलह छः छियानवे हो गया, सिक्स पॉइंट समथिंग, कहीं दिख रहा है क्या सिक्स पॉइंट सिक्स किस में आ रहा है बच्चों, फाइव पॉइंट नाइन नाइन, यानी कि सिक्स, यही आंसर हो गया, हो गया आंसर, बस कुछ करने की जरूरत नहीं है।
और ये सब सब हमको धीरे धीरे सीखना होगा। और ऐसे डिटेल अगर करेंगे तब क्या होगा, डिटेल तो ये जाएगा ऊपर सबसे पहले टेन कितना हो जाएगा plus twenty seven minus three divided by कितना आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स सेवन। डिटेल भी अगर करना हो ना, डिटेल भी अगर करना हो तो भी मैं सजेस्ट करूंगा, देखिए सत्ताईस में से इतना गया क्या होगा चौबीस डिवाइडेड बाई जो दो डेसिमल के दो प्लेसेस तक रहे ना बच्चों, आप एक ही डेसिमल प्लेसेस तक लेकर के कैलकुलेट करो हमेशा। स्कूल के एग्जामिनेशन में भी अगर आप कर रहे हो ना तो आप यही लेकर के करो। अब कंपटीशन में तो पता, बता ही दिए, कुछ करने का ही नहीं है, मार दो खटाक से ऐसी। <laughs> तो वन पॉइंट सिक्स अब करो कि ऊपर सोलह मतलब ये सौ ले लिए, नीचे ये ले लिए, फिर भागा उगा दिए, आराम से तो आंसर आ जाएगा। कितना है फाइव पॉइंट नाइन नाइन इंटू आ जाएगा टेन टू द पावर कितना ट्वेंटी थ्री। क्या है इधर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, तो यही मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो ये रहा। अब तो इसको, इसको तो कर ही सकते हैं डिटेल में, ये वाला जाएगा तो एक और जीरो आ जाएगा, जैसे कि मैं एक और कर देता हूँ, नहीं तो लगेगा कि सर क्या है ना, ये ऐसे ये डेसिमल जाएगा तो एक वहाँ चला गया, तो हम बोले कि भाई नीचे मेरे पास सोलह है, सोलह है, ऊपर क्या है जरा सौ बना ले, तो एक यहाँ से एक यहाँ से आ गया, तो टेन के पावर यहाँ पर क्या बचेगा ट्वेंटी थ्री, सोलह का पढ़ो जरा, सोलह छः छियानवे, तो six point into ten to power twenty three something कुछ आएगा, तो ठीक है, तो वही है सिक्स फाइव पॉइंट क्या है, यही तो लिखेंगे हम लोग, तो चलेगा। तो इस तरह से आप आराम से कर लो रफ। क्वेश्चन नंबर कितना हो गया थर्टीन। मैंने नया नया है ना अभी इलेवेंथ में, तो हमको सीखना पड़ेगा ये सब चीज़। देखिए fourteen, how many A M U would make up one K G, how many A M U, तो भाई आप ए एम यू जो है ना आप राइट साइड जाओगे, वुड मेकअप वन के जी यानी इधर मास की बात करेंगे जो कि हम लिखने वाले हैं क्या चीज में, के जी में। How many A M use, ठीक है, कुछ हम देखते हैं कि मेरे पास कुछ ऐसा पता है क्या कि कितना मास इक्वल टू कितना एम यू, कुछ पता है क्या कितना मास इक्वल टू कितना एम यू दिया हुआ है, वन एम यू इक्वल टू इतना मास, तो पहले लिख लेते हैं कितना है one point six six one into ten to power minus twenty seven जो के जी होगा उसमें कितना होता है एक एम यू का, एक एम यू मतलब एक एटॉमिक मास यूनिट, वो केमिस्ट्री में आप लोग पढ़ोगे बच्चों एटॉमिक मास यूनिट क्या होता है, ठीक है। ऐसे मेरा फिजिक्स में है, मॉडर्न फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ के अंदर, तो वहाँ तो उसका ऑपरेशन चीर फाड़ करेंगे इसका पूरा बढ़िया से, एटॉमिक मास में एटॉमिक मास भाई यूनिट क्या है, ये आ गया तो क्या है इसका मतलब सारा चीज़ अभी आप केमिस्ट्री में पढ़ो। तो इतना बराबर इतना, हमसे पूछा है कि वुड मेकअप वन के जी, एक के जी में कितना होगा, तो भाई एक के जी में जब भी करते हैं तो ये divide ten to power minus twenty seven, इतना ई एम यू आंसर आने वाला है। ऑप्शन देखते हैं जरा, आपको तेज भी तो बनाना है, one point zero, three point zero, six point zero, nine point zero, ये ten to the power twenty six ही है। तो देखते हैं जरा कि कुछ कैसे कर सकते हैं दो सेकंड तीन सेकंड के अंदर।
जब भी आपको 1.666 लंबा चौड़ा 25 30 वो लिखल रहे रहने दीजिए, जब ये पावर सेम हो ना तो खटाक से कैसे मारा जाता है, तो बोले भाई ये मेरे लिए हो गया वन बटे वन पॉइंट सिक्स, यानी कि नीचे सोलह, नीचे मेरे लिए क्या हो गया सोलह, तो ऊपर हंड्रेड नीचे सोलह, सोलह छक छियानवे, सिक्स कहीं दिख रहा है क्या, सिक्स सिक्स दिख रहा है, तो hence this will be the answer बच्चों six, six point zero two four, one बटे वन पॉइंट सिक्स। धीरे धीरे जो है ना गजब हो जाएगा। कंपटीशन ये सब का बुक देखोगे, जब कैलकुलेशन करने बैठोगे ना तो सारा डेसिमल आपको कहीं दिखाई ही नहीं देगा, आपको वही चीज दिखेगा कि यार अनिल सर क्या पंद्रह को सोलह लिख देते हैं, one point six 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 one को वन पॉइंट सिक्स यानी कि सोलह ही उठा लेते हैं, ऊपर में वन है तो उसको दस बना लीजिए, कभी सौ बना लीजिए, कभी हज़ार बना लीजिए, जो आपको सही लगता है बना लीजिए, काट छाट करिए कुछ कुछ, हेंस आंसर आ जाएगा। और अगर डिटेल भी अगर बनाना होगा डिटेल भी, तो हम 1.66 है तो 1.6, अ, 1.7 कर लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, 1.7 ऊपर 100 और भागा दे दीजिए, जो आ जाए ठीक ठाक है। हेंस ये आ जाएगा बच्चों कैसे है, six point zero two four into ten to power twenty six A M U, solve by short tree, solve by short tree. यही सब है लेक्चर और DPP देखते देखते धीरे धीरे बच्चों जो है ना धीरे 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 तेज बनेंगे, है ना। Six point zero two four into इतना, तो क्वेश्चन नंबर 14 हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के पास। क्या है भाई, find the order of magnitude. देखिए ऑर्डर अलग चीज होता है, ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड अलग होता है। ऑर्डर मतलब 10 के पावर पूरा, और ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड मतलब सिर्फ पावर। हमसे ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड बोला है पहला, यानी सिर्फ पावर के बारे में। तो two point seven nine into ten to the power twenty three, क्या ये साइंटिफिक नोटेशन में है क्या? है। तब डायरेक्ट जो इसका पावर होगा वो मैग्नीट्यूड होगा, लेकिन वो डिपेंड करेगा कि जो n है नंबर, this number जो है ना लेस देन 5 है, लेस देन 5 है तो डायरेक्ट यही आंसर हो जाता है, यानी कि order of magnitude, order of, चलिए डिटेल में ही लिखता हूँ, ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा बच्चों 23, है ना, सीधा सीधी हो गया। चलिए बी पार्ट, 5743 इंटू टेन टू the power कितना है माइनस सिक्स है ऐसा। सबसे पहले इसको साइंटिफिक नोटेशन में करते हैं, तो भाई साइंटिफिक मतलब कि 5.7 रहना चाहिए। कैसे आएगा, तो बोलेंगे ना 1 2 3, यानी कि यहाँ पर ही ना हज़ार से डिवाइड था, अपने से किए तो अपने से पहले मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये क्या बन गया, तो ये बन गया मेरे लिए 5.743 इंटू टेन के power minus six plus three minus three हो गया। क्या ये जो नंबर है ग्रेटर देन 5 है क्या? बिल्कुल ग्रेटर देन 5 है। जैसे ही ग्रेटर देन 5 है तो हम क्या करते हैं, उधर बढ़ा देते हैं प्लस वन, तो बोलेंगे 10 के पावर हो जाएगा माइनस थ्री प्लस वन, कितना आ जाएगा 10 के power minus two. Hence order of magnitude, order of magnitude जो हो जाएगा कितना माइनस टू।
माइनस कितना हो जाएगा टू। तो इस तरह से कैलकुलेशन, बट लेस देन है तो चुपचाप वही हो गया, ग्रेटर है तो एक बढ़ा दो प्लस वन करके, तो 23 के बाद माइनस टू, ट्वेंटी थ्री के बाद माइनस टू, सही है। तीसरा देखते हैं, seven six four three nine into ten to seven six four three nine, seven six four three nine into ten के पावर है कितना, एट था कि नाइन था बच्चों, seven six, seven six four three nine into ten के पावर एट बन ही गया होगा, देखते हैं जरा। तो यहाँ पर कितना लाए, एक दो तीन चार, तो टेन के पावर फोर, तो इंटू टेन के पावर फोर, क्यों किए साइंटिफिक नोटेशन में करने के लिए। Seven point six four three nine into ten के पावर आठ चार बारह, ये जो नंबर है this is greater than five, greater than five है, वहां बढ़ा देंगे तो बढ़ा देंगे तो ये हो जाएगा बारह प्लस एक, टेन के पावर तेरह। Hence order of magnitude, order of magnitude जो हो जाएगा कितना आंसर आ जाएगा थर्टीन। बस यही है सिंपल सा। तो तेरह, देख रहे हो कितना प्रैक्टिस हो रहा है और कितना चीज हम लोग सीख रहे हैं बच्चों। Question number sorry sixteen, mass of a ball is इतना, तब बोलता है कि the mass of twenty five such balls क्या होगा। एक बॉल का मास इतना है, दो बॉल रहेगा तो इतना प्लस इतना, तीन सेम टाइप का बॉल है ना, देख रहे हो क्या है सेम, क्यों ऐसा नहीं बोला कि अलग अलग डिफरेंट मासेस का है। एक बॉल इतना मास, दो का क्या होगा तो ये प्लस ये, तीन का ये प्लस ये प्लस ये, यानी कि एडिशन होगा बैकग्राउंड में। तो बोलेंगे कि मास है एक बॉल का 1.76 केजी, तो भाई 25 टोटल जो मास हो जाएगा तो क्या करेंगे, है 1.76 प्लस 1.76 ऐसे करके एडिशन होते चला जाएगा, कहाँ तक 25 टाइम्स हो रहा है एडिशन रियल में, तो समझ में आता है डेसिमल प्लेसेस को हम लोग चेक करेंगे आंसर में। आंसर में टू डेसिमल प्लेसेस तो टू डेसिमल प्लेसेस तक होना चाहिए, यानी कि 1.76 इंटू कितना हो जाएगा 25। अब जब डिटेल जब गुना आता है तो हम डिटेल करेंगे, क्योंकि सिग्निफिकेंट फिगर से कहीं ना कहीं ये वाला है, ठीक है। पच्चीस छः डेढ़ सौ के जीरो, हम लोग के पंद्रह, पच्चीस सती हो जाएगा एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर पाँच अस्सी यानी एक सौ नब्बे के जीरो यानी कि हो जाएगा उन्नीस, पच्चीस और उन्नीस हो जाएगा बच्चों नौ पाँच चौदह चार, हम लोग के एक दो एक तीन चार यानी कि फोर्टी फोर हो जाएगा। ऐसे दो के बाद डेसिमल है तो यानी कितना हो गया फोर्टी फोर पॉइंट डबल जीरो। आप गुना कर लीजिए दो बार में भी ना, पच्चीस का टेबल जैसे याद है तो ठीक है, हो गया, तुरंत हो गया, नहीं है तो दो लाइन में आता। कितना आंसर आ रहा है ये वाला फोर्टी फोर पॉइंट जीरो जीरो ये आया है केजी। सवाल है कि आंसर क्या होगा, 44 होगा कि 44.0 की डबल जीरो। एडिशन हो रहा है, टू डेसिमल प्लेसेस तक चाहिए, वही चीज हो रहा है तो टू डेसिमल प्लेसेस तक रहना चाहिए, यानी कि पूरा तक आंसर रहना चाहिए। तो फाइनल आंसर जो मेरा हो जाएगा यही होगा, इतना केजी फाइनल, फाइनल आंसर। बहुत सारे बुक्स में बच्चों, बहुत सारे बुक्स में कहीं पर नेट वगैरह पर भी वीडियो सॉल्यूशंस वगैरह कुछ देखोगे ना तो 44.0 लिखा हुआ, जो कि गलत है, ठीक है, एक्चुअली में गलत है वो, तो आप उस पर भरोसा मत करना। ये आंसर होगा 44 पॉइंट कितना डबल जीरो के जी।
तो ये रहा पूरा डिटेल। उम्मीद है कि बच्चों आपको अच्छा से समझ में आया होगा। धीरे धीरे आप बूस्टअप करते चले जा रहे होंगे, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। और Physics Linx का जैसे सोशल मीडिया हैंडल है तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं। कोई भी चीज़ एक्सेस करने के लिए कहीं कुछ है ना, कुछ पूछना उछना कहीं कुछ भी हो तो आप इन सारी चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। और कुछ भी हो जैसा मैंने बताया यूट्यूब पर सर्च करके आप उसको एक्सेस कर लीजिए, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.